हमारे इस चैनल nautankitamasha को लाल बटन दबाकर SUBSCRIBE करें व घंटी के निशान का बटन दबाएं ताकि सभी नए वीडियो आप तक तुरंत पहुंचे बिल्कुल मुफ्त।
मेरा नाम इंस्पेक्टर रमेश कुमार है और इस हैदराबाद शहर के थाना रामपुर में मेरी नई नई पोस्टिंग हुई है। और जब से मैं इस थाने पर आया हूं, क्या देख रहा हूं, ना तो कोई पुलिस कांस्टेबल नजर आ रहा है, ना कोई चौकीदार दिखाई दे रहा है। थोड़ी देर इंतजार करता हूं और ये देखता हूं कि सबसे पहले थाने पर कौन आता है। इधर आओ, कौन है रे तू? क्या नाम है तेरा? किस लिए थाने पर आया है?
हम साहब चौकीदार है।
What? चौकीदार?
हाँ।
क्या नाम है तेरा?
राम शरण।
राम शरण चौकीदार। चौकीदार, एक बात मुझे ये बतलाओ कि तुम्हारा साफा कहाँ है, कुर्ता कहाँ है, धोती कहाँ है और तेरी लट कहाँ है?
सब कुछ रहा न साहब। कुर्ता धोती गंदा हो गया रहा न, दिन धोवई खाती। और रही बात लाठी, लठिया रही साहब, अचानक हमार खटिया टूट गई, वहीं पार्टी लगा दी साहब।
खामोश हरामजादे, you bloody fool idiot चौकीदार, हरामखोर, पता नहीं कैसे कैसे पुलिस डिपार्टमेंट में चौकीदार साले भर्ती हो जाते हैं। क्यों बे? चारपाई की जो पटिया है वो टूट गई और जो तेरी सरकारी लट है उसे तूने उसमें लगा दिया।
हाँ साहब।
हरामखोर, अगर इसी तरीके से ड्यूटी करोगे तो साले यहीं पर खड़े खड़े सस्पेंड कर दूंगा। तेरे बीवी बच्चे खाने के लिए तरस जाएंगे, समझ लो।
नहीं साहब, ऐसा न करें, नहीं लड़का गणरुआ हो यही है।
क्या बोला रे चौकीदार रामशरण? आज के बाद आइंदा ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। This is my first warning to you, okay? आज के बाद मैं कोई भी लापरवाही बर्दाश्त नहीं करूंगा। कहने का मतलब कभी भी थाने पर तुम विदाउट ड्रेस में नहीं आओगे,
ना आओ।
ओके?
ना आओ।
कहने का मतलब एक बात यह बताओ कि एरिया का समाचार क्या है?
अपने यूरिया का समाचार बिल्कुल ठीक है।
अभी साले तुझे डीएपी में घुसेड़ कर मारूंगा, सारी चौकीदारी तेरी धरी की धरी रह जाएगी।
एरिया, इलाका,
इलाका बिल्कुल अच्छा है,
कोई अवैध कार्य तो नहीं हो रहा है?
अवैध काम कोई नहीं हो रहा है। जो दारू बनवा बंद करवाए दी।
You are right.
हाँ,
और कोई
कुछ नहीं
अपने इलाके में अप्रिय घटना कोई तो नहीं घटी?
साहब। हम चला रहे अगस्त में,
क्या
अगस्त में।
बदतमीज, उसे गश्त कहा जाता है।
हाँ, हुआ गए, हुआ से और कांस्टेबल चला आए, हम हो गए पैदल।
तो तो
जब पैदल हो गए साहब ना, हमका कुछ ना सुना, तांगा वाला आवत रहा हुई बैठ ली। जब कुछ दूरिया पहुंचे ना साहब, हम धान लगा के लागे देखा।
ध्यान लगा के।
हाँ, वो एक कवाल जो रहा ना साहब, तांगा वाला जो रहा है ना, उस साला नंगी घोड़ी जोता था।
हाँ हाँ, बोलो बोलो।
हाँ, बिगड़ गया कि हम कहे नीचे उतर, अबे नीचे उतर, तांगे वालों साहब नीचे कब है साले, इसकी कमाई खाता, घोड़ी कमाई खाता है और नंगी घोड़ी जोत रहा है तो अबे कम से कम एक की लंगोटी से सिला देता, 2-3 घंटा मारे बाबू।
किसको कह रहा है भाई, किसको कह रहा तू? ओके ओके। इसका मतलब अधिकतर तू इन्हीं सब बातों पर ध्यान दे रहा है। चौकीदार देखो, अभी तक तो हमारी ड्यूटी इस थाना रामपुर में लगी हुई थी, लेकिन ऊपर से आला अधिकारियों का आदेश है, अब हमारी ड्यूटी हैदराबाद रेलवे स्टेशन पर लगा दी गई है।
हाँ हाँ
वो इसलिए तूने हाल ही में पेपर के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से, टीवी के माध्यम से तूने देखा, सुना और पढ़ा कि हाल ही में पुलवामा आतंकवादी हमले में ना जाने कितने जवान शहीद हो गए।
हाँ,
उस घटना को मद्देनजर रखते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने वायुसेना, थल सेना, जल सेना सबको अलर्ट किया है, क्योंकि मुखबिरों द्वारा यह मालूम हुआ है बाहर देश से हमारे हिंदुस्तान में टेररिस्ट लोगों का आना जाना लगा हुआ है।
हाँ,
उनका मंसूबा यह है कि इस हैदराबाद रेलवे स्टेशन को ब्लास्ट करने का, हमें इस टारगेट को फेल करना है।
ठीक साहब।
मेरे कहने का मतलब यह है, तुम जितने भी कांस्टेबल हैं सबको एक एक गेट पर, प्लेटफॉर्म के गेट पर लगा दो।
हाँ जी,
कोई भी यात्री आएगा बिना उसका चेकअप किए वो ट्रेन पर बैठ नहीं सकता, या कोई ट्रेन से उतरेगा वो गेट के बाहर बिना चेकअप के नहीं जा सकता।
हाँ साहब,
लेडीज यात्रियों की चेक इन लेडीज कांस्टेबल करेंगी और जेंट्स के जेंट्स। ओके?
इसके अलावा ध्यान रखना कि कोई भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए।
कोई लापरवाह नहीं होगी सर।
हाँ, तो अब मैं चल रहा हूं, ख्याल रखना।
ठीक साहब,
और सब 3-3 पुलिस कांस्टेबल हर गेट पर लगा दो। सीसी फुटेज जो है एकदम क्लियर कर लो, ताकि कोई भी ऐसा काम हो तो उसमें कैद हो सब घटना। ओके, मैं चलता हूं, ठीक है, जय हिंद।
ठीक साहब, ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक साहब।
राम शरण,
जी सेठ जी।
जिस ट्रेन से हमने अपना माल पार्सल किया था उसे आने में तो यार अभी काफी समय है।
हाँ हाँ, विलंब है।
आओ इंतजार करते हैं, ट्रेन आ जाए फिर बिल्टी छुड़ा के चलते।
जी बाबू। हाँ, छुड़ा के अपने वतन को चलेंगे।
कंकड़िया मारी के जगायो, कल तू मेरे सपनों में आयो, बाल माँ तू बड़ा ओ है। कंकड़िया मार के जगायो, कल तू मेरे सपनों में आयो, बाल माँ तू बड़ा ओ है। हो कहीं सोई थी मैं, हाँ सोई थी मैं, हो कहीं खोई थी मैं, हाँ खोई थी मैं, नींद टूटे पिया तो बड़ा रोई थी मैं, हाँ रोई थी मैं। मेरे रोने से वो मुस्कुराया, कल तू मेरे सपनों में आयो, बाल माँ तू बड़ा ओ है, साजना तू बड़ा ओ है, बाल माँ तू बड़ा ओ है। क्या बताओ, मैं हैदराबाद स्टेशन तो आ गई हूँ, लेकिन यहाँ आने पर क्या देख रही हूँ कि दो दो रास्ते दिखाई दे रहे हैं और मुझको ये नहीं मालूम है कि कौन सा रास्ता मेरी सखी के घर गया है। मैं आगे चल रही हूँ, अगर कोई सज्जन दिखाई देंगे तो मैं उनसे रास्ते की जानकारी ले लूंगी।
नमस्ते जी।
नमस्ते। क्या है?
कायदे से,
क्यों आई हो?
आराम से, प्यार से, मोहब्बत से। साला पागल है क्या यार?
क्यों आई हो?
मैं नमस्ते कर रही हूँ, आप तो गुस्सा हो जा रहे हो।
मेरी
हाँ, साला पागल,
आदत है।
आदत है।
हाँ?
जी मैं आपसे रास्ते की जानकारी लेना चाहती हूँ।
रास्ते की जानकारी लेना चाहती हो?
जी हाँ।
मैं पागल हूं कि तू पागल है?
नहीं, मैं ही पागल हूँ जो आपसे पूछ रही हूँ।
नहीं समझी हमारे कहने का मकसद है, कुछ लिखी पढ़ा है कि नहीं है?
क्या?
कनो एड्रेस हो?
लिखी पढ़ा क्या है? कुछ लिखा पढ़ा है कि नहीं?
एड्रेस पता
कोई पता है?
है, दिखा रही हूँ।
कहाँ है? खोल के दिखाओ।
क्या खोल के दिखाए?
ए जहां लिखा है।
बना काम बिगाड़ेगा तू, मुझे लग रहा है।
डर
यही लिखा है,
देख रहा हूं, संशोधन कर रहा हूं। देखो भाई,
क्या?
मैं हिंदी नहीं जानता हूं, मैं अंग्रेजी जानता हूं।
तो तुम क्या जानते हो? <laughs> नाम तो सीधा आता नहीं है, लंगड़ेजी जानते हैं, उसको अंग्रेजी कहते हैं।
बस करा रहा ही दिया।
सेठ जी आप ही बता दें,
तुम चले जाओ दुकान से 3 चाय लेके आओ।
3 चाय
एक तुम्हारे लिए, एक अपने लिए, एक उसके लिए।
अरे तीनों पी हैं।
क्यों?
हम आपो, हम आपो।
बिल्कुल आपो नहीं जा।
ए चाय वाले,
है लड़की,
क्या है?
हैदराबाद सिटी बहुत बड़ा शहर है।
समझ रही हूँ।
तुम्हें जहां जाना है, तुम अकेली हो या आपके साथ कोई और है?
मैं तो अकेली ही हूँ।
कहां की रहने वाली हो?
मैं विक्रमपुर की रहने वाली हूँ।
अच्छा, विक्रमपुर की रहने वाली हो।
जी हाँ।
तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम तो राधा है, राधा।
तुम्हारा नाम राधा है और यहाँ हैदराबाद में अपनी सहेली के घर जा रही हो, कोई जरूरी काम?
जी हाँ। हाँ। अरे मेरी सहेली का सालगिरह है, इसीलिए मैं जा रही हूँ।
अच्छा, तो तुम दावत खाने के लिए जा रहे हो।
जी हाँ।
वैसे मालिक ने आपको बहुत खूबसूरत बनाया है, बनाने में कोई कमी कोई कसर नहीं छोड़ी है।
वो तो हूँ।
एक बात आपसे कहना चाहता हूं।
बोलिए, क्या कहना चाहते हो?
सुन मेरी अरे गुलबदान, ऐ मेरी गुलफाम,
ये क्या फालतू बात कर रहे हैं?
सुन मेरी ऐ गुलबदान, सुन मेरी गुलफाम, और मुझे पिला दे,
क्या पिला दूं?
पिला दे, और मुझे पिला दे हंस के ये गोरी तू वसलत का जाम। देखो राधा, मालिक ने मुझे बहुत कुछ दिया है, काफी प्रॉपर्टी, धन दौलत, लेकिन जिंदगी में एक कमी है, मेरे पास बीबी नहीं है, मालिक ने उठा लिया उसे।
अच्छा,
तो अगर तुम मेरी बात मान जाओ तो रानी बनकर रहोगी रानी। क्या ख्याल है बोलो?
वही तो मैं भी सोच रही हूँ कि दिखने में तो सीधे साधे लगते हो, लेकिन मैं इतना नहीं जानती थी कि आप इतने हद तक जा सकते हैं।
क्या बात कर रही हो?
आप जैसा मुझको समझ रहे हैं मैं वैसे ही नहीं हूं। मैं आपकी बात को इनकार करती हूं।
देखो मेरी उम्र पर मत जाओ, अभी ज्यादा उम्र नहीं है मेरी, ज्यादा से ज्यादा 60-65 की हो।
अच्छा अभी कम है।
यार। देखो अब तुम्हें देख करके तो मेरा ईमान खराब हो गया, और मैं इस ख्वाहिश को पूरा भी करूंगा।
ओह, यानी जबरदस्ती।
क्यों, क्या मैं किसी से डरता हूं क्या?
डरते नहीं हो तो डरने लगोगे ना।
देखो हाथ जोड़ रहा हूं, विनती कर रहा हूं, मेरी बात सुनो। क्या मारी के करे जवा में, क्या मारी के करे जवा में, हई तिरछी नजरिया हो के नजरिया ए गोरिया हमरा के, नजरिया रे गोरी मोरी गोरी के नजरिया ए गोरिया हमरा के, अरे बड़ा दुख दिहले बा नजरिया गोरिया। मार के करा जवा में, मार के कर जवा में हे तिरछी नजरिया हो, नजरिया गोरिया हमरा के, हो नजरिया गोरिया हमरा के, ए बड़ा दुख दिहले बा नजरिया गोरिया हमरा।
दूर रहना, छूने की हराम।
ए राधा गोरी तोरी कमरिया, गोरी तोरी कमरिया, गोरी तोरी कमरिया जैसे लचके कैनिया, गोरी तोरी कमरिया हे लचके कैनिया। राधा हे लचके कैनिया जैसे ए डोलेला नगिनिया हो, नगिनिया रउआ हमरा के, ए नगिनिया हो नगिनिया रउआ हमरा के, ए बड़ा दुख दिहले बा।
क्या है?
हे मार के करे जवा में, मार के करे जवा में, तिरछी नजरिया हो नजरिया दुल्हन हमरा के, हो नजरिया गोरिया हमरा के, बड़ा दुख दिहले बा। देखो राधा, हम जितने सीधे हैं उससे कई गुना ज्यादा टेढ़े भी।
अच्छा
हम तुमसे प्यार से कह रहे हैं, मान जाओ। वाकई तुम बहुत खूबसूरत हो यार।
ए सेठ,
बोलो
एक बार समझाने में मेरी बात तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ी, लगता है कुछ बोलना ही पड़ेगा।
बोलो।
हरामखोर, बदतमीज, नालायक, गधा, कुत्ता। क्यों रे, तेरे घर में माँ बहन नहीं है क्या? अरे मैं तो तेरी बेटी समान हूं।
ए राधा, सच्चाई है ना, मेरे घर में मेरी माँ है ना मेरी बहन है। अरे तुम चलोगी ना तो रानी बनकर रहोगी, रानी।
मेरी बात सुन लो ध्यान देकर, मैं आपकी बात को इनकार करती हूं, मैं आपकी बात को कभी नहीं मानूंगी।
हाथ जोड़ रहा हूं। ए राधा, राधा वाकई तुम बहुत खूबसूरत हो यार। तुम्हारी खूबसूरती की उपमा मैं अलंकारों से नहीं दे सकता। एक बात कहूं, चांदनी रात को हम नील कमल कहते हैं,
अच्छा,
और आपको देख के एक शोख गजल कहते हैं। संगमरमर सा ये तराशा हुआ है साक बदन, और देखने वाले तुझे ताजमहल कहते हैं। राधा, अरे जब से तुम जवान हो गए रे हो गए, जब से तुम जवान हो गए, जब से तुम जवान हो गए हो, जब से तुम जवान हो गए, शहर भर की जान हो गए रे हो गए।
घूमने जो खेतों को गई, घूमने
बहुत ही बदतमीज हो तुम।
घूमने जो खेतों को गई, अरे झूठे सब किसान हो गए रे हो गए। ए राधा, हम ज्यादा हाँ हुजूरी में भी यकीन नहीं रखते, सीधे मान जाओ।
अच्छा, नहीं क्या करोगे?
क्या करूंगा?
हाँ
चल तुझे बताते हैं हम क्या करें।
क्या बताओगे बताओ?
ये तेरा पता है ना, अब हम तेरा पता करेंगे।
हाँ तो मेरा पता करोगे? ओहो, मेरा पता करके
बुला जिसको बुलाना है। किसको बुलाएगी बोल?
जिसको बुलाना होगा मैं बुलाऊंगी।
कहो तो तुम्हारे पांव पड़ लूं।
ए, मेरे पांव तुम मत पड़ो।
ए, बड़ी बेदर्द हो। अरे कुछ तो मेरे दिल की मजबूरी को समझो राधा।
ओहो,
मान जा।
नहीं मानू।
साली नहीं माने।
बच्चा।
बेहया बेशरम साले है नीच तू, बेहया बे साले नीच तू, ऐसा करते हुए सर में आई नहीं, छेड़ता रहा हमें एक लड़की को तू, क्या तेरे घर में बहना और माई नहीं। हराम जादे, क्यों बे हराम जादे, नीच कमीने बुढ़े, एक बात ये बता कि इस लड़की को क्यों छेड़ रहा था? साफ साफ बता, नहीं तो मारते मारते तेरे बदन की चमड़ी खींच लूंगा।
वाह साहब वाह। अरे आप पढ़े हैं लिखे हैं और अच्छी पोस्ट पर हैं। आप पहले तो आप मेरी उम्र का ख्याल करें कि इस उम्र का आदमी इस तरह का काम कर सकता है। साहब ये मेरी बीवी है और स्टेशन पर किसी बात को लेकर के विवाद खड़ा कर दिया। मैं उसे मना रहा था, आप ऐसे मौके पर आए। देखने में तो आपके माँ बाप ने आपको संस्कार अच्छा दिया है, लेकिन दिमाग में थोड़ी कमी रह गई है। अगर आपको यकीन नहीं है तो पूछ लीजिए मेरी बीबी है कि नहीं है।
अच्छा
हाँ हाँ, पूछ के पता करो।
तो अच्छा, इसका मतलब ये है कि ये तुम्हारी बीबी है, तुम दोनों प्राणी हो।
हाँ सर, ये
और मैं गलतफहमी में हो गया। ये बचाओ बचाओ की आवाज लगाई और मैं यहां पहुंच आया।
अरे वाजिब सी बात है सर, कोई भी होता आपकी जगह पर तो वो भी आ जाता, लेकिन आप पहुंचते ही मारने लगे, ये थोड़ा
ठीक है, फिर भी I am sorry. देखिए, फिर भी फिलहाल मैं तुम्हारी बीवी से दो बातें करना चाहता हूं।
शौक से कर लीजिए, मुझे कोई ऐतराज नहीं है, पूछ लीजिए।
ठीक है, आप थोड़ा बाजू चलिए।
हाँ बाजू।